भारतीय मार्केट में कार खरीदने के लिए कई ऑप्शन मौजूद हैं। ऐसे में बहुत से लोगों को कार खरीदने में दुविधा रहती है कि उन्हें कौन सी कार लेना सबसे सही रहेगा। उनके सामने एक और दुविधा बनी रहती है कि उनके लिए पेट्रोल, Diesel, hybrid, CNG या इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट की कारों में से कौन सी कार बेस्ट रहेगी। Hybrid car. Hybrid car एक बेहतरीन टेक्नोलॉजी के साथ आती है, जो पेट्रोल इंजन को इलेक्ट्रिक पावर भी देती है। ये कारें ज़्यादा पावरफुल और परफॉर्मेंस ड्रिवन होती हैं। इन कारों का टॉर्क और बीजेपी पेट्रोल और CNG की तुलना में काफ़ी बेहतर होता है। इनकी ज़्यादातर कारों को चार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इन कारों की मेंटेनेंस पेट्रोल कार जितनी ही होती है, पेट्रोल कारों की तुलना में इनका माइलेज काफ़ी अच्छा होता है। Petrol diesel car, IC engine वाले व्हीकल्स में पेट्रोल से चलने वाली कारें ज़्यादा आरपीएम पर बेहतर प्रदर्शन करती हैं। हालाँकि ये कार सबसे पहले विकसित होने वाली गाड़ी है, तब से लेकर अब तक ये लंबी यात्रा के करने के लिए बहुत लोगों की पहली पसंद बनी हुई है, जो लोग नियमित रूप से लंबी दूरी तक कार ड्राइव करते हैं। उन लोगों को पेट्रोल से चलने वाली कारें हाई रनिंग कॉस्ट के चलते महँगी लग सकती हैं। लंबी दूरी का सफ़र और बेहतर माइलेज के लिए Diesel कारों को पसंद किया जाता है। इसके अलावा Diesel कारें पेट्रोल कारों की तुलना में अधिक टॉर्क प्रदान करती हैं, जो कि लंबी दूरी पर अधिक सहज और आरामदायक क्रूजर बनाती है। CNG कार, इन कारों का सबसे ज़्यादा फायदा है कि ये एक सस्ती टेक्नोलॉजी है, लेकिन CNG किट की कारों के दाम सामान्य इंजन कारों से कुछ ज़्यादा ही होते हैं। वहीं CNG का दाम भी पेट्रोल से कम है, तो लोगों को इन गाड़ियों का चलाना सस्ता पड़ता है। इन कारों की पावर कम होती है, साथ ही इनका पिकअप और टॉप स्पीड पेट्रोल व Hybrid कारों की तुलना में काफ़ी कम होती है। इन कारों की मेंटेनेंस दूसरी सामान्य कारों के मुकाबले ज़्यादा होती है।